नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज हम बात करेंगे आपके सपनों के बाथरूम में यूज़ होने वाले Shower Enclosure के बारे में, जिसे हम shower cubicles या फिर shower ग्लास भी कहते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Shower Enclosure या shower cubicle Installation से पहले आपको समझना होगा बाथरूम के एस्थेटिक्स को, बाथरूम की ब्यूटी को और बाथरूम के डिज़ाइन को। अगर आप आर्किटेक्ट, इंटीरियर डिज़ाइनर या फिर सिविल इंजीनियर हैं तो आपको पता ही होगा कि किसी भी अपार्टमेंट की डिज़ाइनिंग पर 70% एफर्ट तो Bathroom Design पर ही लगता है, क्योंकि एक मॉडर्न Bathroom Design करना बहुत ही इम्पोर्टेंट टास्क है। बाथरूम से आपके दिन की शुरुआत होती है। एक मॉडर्न बाथरूम का डिज़ाइन कंफर्टेबल, रिफ्रेशिंग और आपकी थकान को मिटा देने वाला होना चाहिए। साथ ही यह इजी टू मेंटेन भी होना चाहिए। Bathroom Design करते वक्त या न्यू कंस्ट्रक्शन या रेनोवेशन के दौरान कुछ सवाल मन में आते हैं जो हमें कंफ्यूज करते हैं, जैसे डब्ल्यूसी कौन सा लगवाएं, Floor Mounted या फिर वॉल हैंगिंग, Diverter यूज़ करें या फिर Wall Mixer यूज़ करें, वॉश बेसिन अंडर काउंटर लें या फिर काउंटर टॉप लें, shower ग्लास लगवाएं या ना लगवाएं। इसी तरह के ख्याल हम सभी के मन में आते हैं। क्योंकि यह वीडियो shower ग्लास के ऊपर है, इसलिए हम इस वीडियो में सिर्फ Shower Enclosure की बात करेंगे। बाकी वीडियो का लिंक आपको ऊपर आ रहे आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप बाकी वीडियो को देख सकते हैं। चलिए एक मॉडर्न बाथरूम के डिज़ाइन को समझते हैं। एक मॉडर्न बाथरूम को दो पोर्शंस में डिवाइड किया जाता है। पहला है वेट एरिया, दूसरा है ड्राई एरिया। वेट एरिया को नहाने के लिए डिज़ाइन किया जाता है, जहां होता है shower, और ड्राई एरिया में पानी का यूज़ कम होता है, इसलिए वहां होता है टॉयलेट सीट और वॉश बेसिन। बाथरूम की इसी क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए Shower Enclosure का यूज़ किया जाता है, क्योंकि shower लेते वक्त Shower Enclosure एक पार्टीशन की तरह काम करता है और पानी को ड्राई एरिया में फैलने से रोकता है, जिससे बाथरूम क्लीन और ड्राई रहता है। चलिए अब यह देख लेते हैं Shower Enclosure को इंस्टॉल करने के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है। वैसे तो Shower Enclosure को किसी भी बाथरूम में इंस्टॉल किया जा सकता है, पर हमारी रिकमेंडेशंस ये है कि अगर आप Shower Enclosure या shower ग्लास लगवाना चाहते हैं तो बाथरूम में जिस जगह shower को फिक्स किया जाना है वहाँ 2 इंच ऊंची और 3 इंच चौड़ी लेज वॉल, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में बन्नी या फिर पाली भी कहते हैं, यह ज़रूर बनवा लें। इस स्मॉल लेज वॉल की फिनिश फ्लोर टाइल या फिर मार्बल से भी कर सकते हैं। इस लेज वॉल को बनाने से आपको दो फ़ायदे होंगे। पहला, shower ग्लास के लिए एक लेवल्ड प्लेटफॉर्म मिलेगा, क्योंकि होता क्या है, जिस बाथरूम में लेज वॉल नहीं होती उस बाथरूम में दिक्कत ये आती है कि फ्लोर टाइल या मार्बल को ड्रेन की तरफ स्लोप में लगाया जाता है, जिससे पानी सीधा ड्रेन में जाए। पर ग्लास फिक्सिंग के वक्त टाइल या मार्बल में यह स्लोप दिक्कत करता है, जिससे ग्लास और फ्लोर टाइल के बीच एक गैप बन आता है, जिसमें बाद में सिलिकॉन आदि भरना पड़ता है। लेज वॉल बनाने से यह दिक्कत सॉल्व हो जाती है। दूसरा है, लेज वॉल नहाते वक्त फ्लोर में हुई वाटर पॉन्डिंग को ड्राई एरिया में जाने से भी रोकता है। होप स्क्रीन पर आ रही इस इमेज की मदद से आप समझ गए होंगे कि लेज वॉल और shower ग्लास में क्या रिश्ता है। अगला क्वेश्चन यह है कि ग्लास डोर कौन सा लगवाएं, ओपनेबल या फिर स्लाइडिंग। यह डिसीजन सिर्फ और सिर्फ बाथरूम के साइज़ पर डिपेंड करता है। जनरली बाथरूम डोर का साइज़ 600 mm या फिर 2 फीट तक होता है। Shower ग्लास डोर अंदर की तरफ ही खुलना चाहिए, तो यह रिकमेंडेड है अगर shower एरिया की विड्थ 4 फीट है तभी ओपनेबल डोर लगवाएं अथवा स्लाइडिंग डोर का यूज़ करें। अब बात आती है मटेरियल और प्राइस पर। Shower cubicles में टफेंड ग्लास का यूज़ किया जाता है, जो नॉर्मल ग्लास से 5 गुना तक ज़्यादा मजबूत होता है। वैसे तो टफेंड ग्लास जल्दी टूटता नहीं है, पर अगर टूट भी जाए तो ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता। अगर आप टफेंड और नॉर्मल ग्लास में अंतर देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाकर ये वीडियो देख सकते हैं। Shower Enclosure में यूज़ होने वाले ग्लास 10 और 12 mm का होता है। इसमें आपको तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं, क्लियर ग्लास, फ्रोस्टेड ग्लास और टिंटेड ग्लास। प्राइसिंग की बात करें तो shower enclosure की प्राइस में एसेसरीज भी इंक्लूड की जाती है, जैसे hinges, handrail, top rail, door magnet, beading etcetera. 12 mm toughened glass के लिए प्राइस होगा 250 से 300 रुपये पर स्क्वायर फीट। अगेन ये क्वालिटी और क्वांटिटी पर डिपेंड करता है। एक 7 फुट ऊंचे 6 फीट चौड़े Shower Enclosure जिसमें एक ओपनेबल ग्लास है, जिसका एरिया है सात बाई छः मतलब बयालीस स्क्वायर फीट। बयालीस स्क्वायर फीट को हम तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा बारह हज़ार छः सौ रुपये। मतलब सात बाई छः फीट के Shower Enclosure पर बारह हज़ार छः सौ रुपये खर्च करने होंगे। होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.